Hello friends, welcome to my channel Reena kitchen Hindi. तो आज कोई रेसिपी वीडियो नहीं है क्योंकि आज है संकट चौथ चौथ til chauth और तिल चौथ की जितनी भी पूजा की जानकारी है वो मैंने आपने आपको एक वीडियो में दे दी है। और इसमें क्या क्या नहीं खाना चाहिए आज उसी टॉपिक पे मैं आपको बताने वाली हूँ। 31 जनवरी रविवार सकट चौथ के दिन हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो इसकी जो पूजा विधि है वो मैंने उसका वीडियो एक बना दिया है। और साथ ही साथ तिल चौथ के दिन हमें क्या नहीं खाना चाहिए वो क्या खाना चाहिए। तो जब भी आप इसका व्रत रखें तो सुबह सुबह संकल्प कर लें कि हमें आज तिल चौथ का व्रत है वो हमारा पूरी पूजा विधि के साथ संपन्न हो। और साथ ही साथ तिल चौथ के दिन हमें क्या नहीं खाना चाहिए उसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। तो माना जाता है कि जो तिल चौथ के व्रत के दिन कहीं कहीं जगह पर कि पानी निर्जला व्रत किया जाता है और कहीं जगह आप कुछ खा भी भी सकते हैं। जैसे जब तक चंद्रोदय के बाद हम कुछ खा पी सकते हैं। तो जैसे शास्त्रों अनुसार तो व्रत जो असली जो व्रत किया जाता है, पूर्ण श्रद्धा के अनुसार व्रत किया जाता है, वो तो है निर्जला व्रत किया जाता है। इस दिन पानी तक नहीं पीते हैं और अगले दिन ही कुछ खाया या पिया जाता है और अन्न बिल्कुल भी ग्रहण ना करे पूरे दिन भर, यही व्रत का असली नियम होता है। आप चाहें तो इसके अंदर आप फलाहार कर सकते हैं, कहीं कहीं जगह पर फलाहार भी करते हैं और दूध चाय कॉफ़ी भी पी सकते हैं, लेकिन अन्न बिल्कुल भी ग्रहण नहीं करना है और अन्न से बनी हुई चीज़ें बिल्कुल भी नहीं खानी है। अगर आप व्रत करते हैं तो अन्न अगले दिन ही खाएं जहाँ तक हो सके और चंद्रोदय के बाद आप चाय कॉफ़ी या कुछ भी फलाहार ले सकते हैं। लेकिन जब भी आप इस व्रत को करें तो पूर्ण श्रद्धा और आस्था के साथ करें। तिल चौथ के दिन जैसे शास्त्रों के अनुसार तो यही माना जाता है कि तिल चौथ जब भी हो, जब इसका जब व्रत का संकल्प करें तो यही करें कि हमें पूरे दिन भर कोई भी अन्न ग्रहण नहीं करना है, अन्न से बनी हुई चीज़ें बिल्कुल भी नहीं खानी है। और साथ ही साथ आप चाहे तो और कहीं कहीं जगहों पर तो ये भी है कि फलाहार दूध वगैरह कुछ ले लेते हैं, लेकिन मेरे यहाँ तो यही होता है कि फलाहार भी ले लेते हैं, दूध चाय कॉफ़ी भी पी लेते हैं। लेकिन जब तक हम लोग पूजा करते हैं, जब तक चंद्रोदय से पहले जब पूजा करते हैं, पूजा करने के से लेकर जब तक चंद्रोदय उदय होता है, जब तक हम ना तो कुछ पानी पीते हैं, ना चाय पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, कुछ भी नहीं पीते, ना कोई फलाहार, बस इस टाइम पीरियड के अंदर पूजा कथा सुनते हैं और पूजा करते हैं। इस टाइम पीरियड से लेकर जब तक चंद्रोदय होता है तब तक हम ना तो कुछ खाते हैं ना कुछ पीते हैं, कुछ भी नहीं पीते हैं। ये पीरियड ऐसा पीरियड रहता है जब तक कि हमें ना तो कुछ खाना होता है ना कुछ पीना होता है, बस सीधा पूजा करने के बाद ही हम खाना खा लेते हैं। ये तो मेरे यहाँ का नियम है। और असली जो व्रत था वो मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से असली व्रत किया जाता है, निर्जला व्रत किया जाता है।
और पूरे दिन भर अन्न का बिल्कुल भी ग्रहण नहीं किया जाता है। अगर आप व्रत की जो पालना करें, व्रत पूरा करें, तो उसमें उसके बाद में अगले दिन ही आपको अन्न खाना होता है। अन्न की बनी हुई वस्तुएं बिल्कुल भी नहीं खानी चाहिए। संकट चतुर्थी का जो व्रत है वो पूर्ण श्रद्धा के साथ किया जाता है और इस व्रत में साथ ही साथ बहुत ही खास ध्यान दिया जाता है इस व्रत में कि हमें क्या-क्या खाना चाहिए, क्या-क्या नहीं खाना चाहिए। और सबसे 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 ज़्यादा महत्वपूर्ण बात तो ये है कि चंद्रोदय के बाद और चंद्रोदय से पहले हमें क्या नहीं खाना चाहिए, क्या खाना चाहिए, वो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है ख़ास तौर पे। और आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि आप किस तरह के नियम का व्रत रखते हैं या रखती हैं और किस लिए, किस तरह से आप इस व्रत को पूरा करती हैं, वो आप अपनी श्रद्धा के अनुसार कर सकते हैं। तो ये था एक छोटा सा वीडियो कि तिल चौथ को हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। तो एक लाइक से मुझे मिलती है मोटिवेशन आपके लिए और भी अच्छा वीडियो बनाने के लिए। मिलती हूँ अगले नेक्स्ट वीडियो रेसिपी में। Bye bye.